अब कहता है ये लॉन्ग सोलेनाइड है। अब हम लोग के पास सोलेनाइड है यार, अब सोलेनाइड का डेरिवेशन और पढ़ाई तो किए हो गया, फिर भी मैं थोड़ा बहुत आपको बता दूंगा कि सोलेनाइड, क्योंकि इसमें बच्चों को कंफ्यूजन होता है यार, ठीक है। तो एक सोलेनाइड है जिसमें, जिसकी लेंथ है, आ, लेंथ एक्चुअल में फाइव फिफ्टी, फिफ्टी सेंटीमीटर लेंथ है और जिसमें टोटल टर्न्स जो है वो 100 टर्न आ रहे हैं, ठीक है। अब ये जो सोलेनाइड है, ये एन जो है वो टोटल नंबर ऑफ टर्न्स है। तो कहता है इसमें अगर हमने करंट फ्लो पर आ दिए 2.5 एम्पियर, तो कहता है magnetic field at the centre of the solenoid, मतलब सोलेनाइड जो हमारा सिलेबस है मैग्नेटिक फील्ड, ये सोलेनाइड के एक्सिस पर हमें निकालनी होती है मैग्नेटिक फील्ड। ये दो डायग्राम आ गए हैं, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। तो magnetic field at the centre of solenoid, ये हमें सोलेनाइड दिया हुआ है, तो इसका हमें डेटा हमें, अ, दिया हुआ और magnetic field the axis of solenoid हमें निकालना है। समझना, ये जो सोलेनाइड है वो इसकी एक्सिस है, इस एक्सिस पर जो मैग्नेटिक फील्ड है उसकी क्या, इस एक्सिस के सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड हमें निकालना है। बात समझ में आई? एक्सिस पर जो मैग्नेटिक फील्ड होती है वो, वो मतलब एक्सिस के पैरेलल होती है, डिपेंडिंग अपॉन करंट की डायरेक्शन में या तो उधर आएगी या तो इधर आएगी, ठीक है। और बाहर में जो मैग्नेटिक फील्ड होती है वो जीरो होती है। तो यहाँ पर जो फील्ड होती है अप्रॉक्सीमेटली अगर अच्छा खासा सोलेनाइड है तो यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड होती है, एक्सिस पर यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड होती है। तो स-, अगर मैं इसका ऐसे क्रॉस सेक्शनल व्यू, यहाँ से करंट जो भी फ्लो हो रहा है, अब यहाँ पर देखो एक वर्ड यूज होता है यहाँ लॉन्ग सोलेनाइड। लॉन्ग सोलेनाइड का क्या मतलब होता है? बहुत सारे बच्चे समझ लें लॉन्ग सोलेनाइड बहुत लंबा लेंथ, हाँ कुछ ऐसा ही, बट, अ, मैथमेटिकली ऐसा नहीं है, छोटा सोलेनाइड भी लॉन्ग हो सकता है। अगर मैं इसको एक सोलेनाइड का ये एक्सिस वाला क्रॉस व्यू बताऊं यहाँ पे, तो ये इसका सेंटर है और सेंटर पर अगर मैग्नेटिक फील्ड निकालना है तो यहाँ से एक एंड से सोलेनाइड से ये परपेंडिकुलर ये, अ, एंगल कुछ अल्फा है और दूसरे एंड से ये एंगल कुछ बीटा है। तो एक्सिस पर जो मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू होती है, मैग्नेटिक फील्ड की value mu naught N I divided by two sine alpha plus sine beta के इक्वल होती है। ये एक्चुअल में फार्मूला होता है मैग्नेटिक फील्ड का। मैं ये थोड़ा डिटेल में इसलिए बता रहा हूँ यार, फार्मूले तो हर कोई याद बता देता है, फार्मूले तो हर कोई याद करवा देता है, पर physics का मतलब ये नहीं कि यार फार्मूले पढ़ो। physics का मतलब होता है उस चीज़ को समझने की कोशिश करो। तो सेंटर पे, और इसकी लेंथ एल है और इस सोलेनाइड की क्रॉस सेक्शनल एरिया की जो रेडियस है वो आर है, ठीक है। तो लॉन्ग सोलेनाइड तो होगा, लॉन्ग सोलेनाइड का मतलब है बच्चों कि जो रेडियस है, जो लेंथ है आ, वो बहुत ज़्यादा है एज कंपेयर टू रेडियस, मतलब रेडियस बहुत ही छोटा है। अगर रेडियस जितना छोटा होगा लेंथ के कंपेयर में, रेडियस बहुत स्मॉल है, ऐसे सोलेनाइड के लेंथ के कंपेयर में हम लॉन्ग सोलेनाइड बोलते हैं। और जब ये सोलेनाइड लॉन्ग होगा, मतलब रेडियस बहुत छोटा होगा, इमेजिन करो ये जो रेडियस है ये बहुत छोटा होगा, तो ये पॉइंट जो पी, ये वाला पॉइंट ये यहाँ पर शिफ्ट होगा, तो उस वक्त बीटा ज़्यादा होगा। और अगर लॉन्ग सोलेनाइड की बात करोगे तो अल्फा बीटा बराबर होंगे और that is approximately equal to 90, ठीक है। तो magnetic field at the centre जो आ जाएगा वो आ जाएगा mu naught N I divided by two और मल्टीप्लाइड बाई साइन 90 और ये अल्फा बीटा 92, तो 2 ने 2 को खत्म कर दिया, mu naught N I, N क्या है, small N, number of turns per unit length है, स्मॉल एन क्या है, number of turns per unit length है। तो टोटल टर्न कितना था, टोटल टर्न तो हमारे पास 100 था यार, और इसकी लेंथ कितनी है, 5 सेंटीमीटर में है, तो मीटर में कैलकुलेट कर लो 10 की पावर माइनस टू, तो ये आ जाएगा 100 और ये आ जाएगा 100 ऊपर चला गया और नीचे 50 से डिवाइड करो, 0 ने 0 से 2 ने काट दिया, तो number of turns per unit length आ जाएगा, वो आ जाएगा 200। इसको सॉल्व कर लो, 200 आ गया। तो पर, पर सेंटीमीटर पर यूनिट लेंथ, लेंथ, जो पर यूनिट लेंथ है वो हमारे पास 200 टर्न आ जाएंगे और टोटल जो टर्न था वो, अ, ऑब्वियसली 100 आना भी चाहिए यार, आधी सेंटीमीटर के, आ, तो आधी से, आधी मीटर, मीटर का तो सोलेनाइड है ये, <clears throat> नहीं 50 सेंटीमीटर लेंथ है, तो ऑब्वियसली पर लेंथ कैलकुलेट करोगे तो 200 आएगा। चलो तो वो सब बात छोड़ो। अब लॉन्ग सोलेनाइड, तो ये, ये, ये वाला फार्मूला हमें लगाना है यार, ये फार्मूले हमें चाहिए इसमें। और अगर कभी-कभी यहाँ पे पूछ देता है सेंट एट द एंड, एंड पर अगर बात करोगे पार्ट 1 इसको समझ लो, और पार्ट 2 केस 2 कंसीडर करोगे एंड पर, अगर ये पॉइंट एंड पे आ जाएगा तो अगर समझो कि ये जो पॉइंट जहां पर हम मैग्नेटिक फील्ड सेंटर पे कैलकुलेट करते हैं ये यहाँ पे आ जाएगा, तो अगर इमेजिन करो, सोचो अगर मतलब ये कुछ ऐसा हो गया यार, अगर अब मुझे मैग्नेटिक फील्ड सोलेनाइड के एंड पे निकालना है, ये पॉइंट यहाँ आ गया सोलेनाइड है, अब मुझे यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड चाहिए, इस पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड चाहिए पी पॉइंट पे, ठीक है। तो अब मैं यहाँ से अगर मिलाऊंगा और लॉन्ग सोलेनाइड है तो ये वाली चीज़ लॉन्ग सोलेनाइड के केस में तो अल्फा तो बीटा तो ये जो है ये इसी लाइन पे ओवरलैप कर जाएगा, तो बीटा जीरो आ जाएगा यार, ठीक है, समझ रहे हो। ये पॉइंट यहाँ शिफ्ट हो गया तो इस, इस ये लाइन और ये लाइन एक दूसरे पे आ जाएंगे, तो, तो जो बीटा है वो हाँ बीटा जो है वो तो जीरो आ जाएगा, ये लाइन और ये लाइन एक ही पे आ जाएंगे तो बीटा जीरो आ जाएगा और अल्फा 90, अल्फा 90 आ जाएगा। तो इंड पर अगर मैग्नेटिक फील्ड कैलकुलेट करोगे तो मैग्नेटिक फील्ड की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी mu naught N I divided by two, क्योंकि साइन 90 जीरो और साइन 90 ये वन। तो ये हमें अभी ये वाला फार्मूला लगाना है यार, ठीक है। चलो, बहुत सारे लोग इसमें मिसकंसेप्शन होता है कि अगर बाहर में मैग्नेटिक फील्ड है तो जस्ट इसके एंड पर भी मैग्नेटिक फील्ड जीरो होता है, वो बिल्कुल गलत है। बाहर में मैग्नेटिक फील्ड जीरो होता है पर इसके एंड पर यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड जीरो नहीं होता है। तो चलो जस्ट आउटसाइड, तो ये सब थ्योरेटिकल डिस्कशन की बात है। तो यहाँ पर इन सभी में वैल्यू डाल दो, म्यू नॉट की वैल्यू डाल दो, mu naught value mu naught, uh, four pi into ten की power minus seven, number of turns calculate किए वो टू हंड्रेड, करंट इसमें दिया ही होगा, करंट कितना फ्लो हो रहा है वो ऑलरेडी, uh, दिया है, uh, टू पॉइंट फाइव एम्पियर, तो टू पॉइंट फाइव एम्पियर। तो ये पूरा जो है ये सॉल्व कर लेना, कैलकुलेट कर लेना, देख लेना ये कितना आ रहा है, ठीक है। शायद ये, अ, सेकेंड ऑप्शन इसका मैच कर रहा है, तो ये पूरा सॉल्व कर लेना और आई होप कि आपको क्लियर हो गया होगा। चलो।